हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम करेंगे 3rd week of July के इंपॉर्टेंट Current Affairs। तो जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। और अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को आप लोग लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि ये कंटेंट उन तक भी पहुंच जाए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दो मिनट का टाइम मैं आप लोगों का लूंगा। सबसे पहली चीज जो हम लोगों का पंचायत सेक्रेटरी या फिर जो वीएलडब्ल्यू की एग्जाम है जिसको हमारी JKSSB के द्वारा एडवर्टाइज किया गया था, इसकी रीजनिंग की क्लासेस आप लोगों को बहुत जल्द अब हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। मैथ का अप्रॉक्सीमेट हम लोगों ने सिक्सटी परसेंट Syllabus जो है वो कवर कर लिया है। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि आपको एक ही जगह पे Video Lectures, Mock Test, Notes, MCQ Series और इसके टॉपिक टेस्ट हम लोगों ने स्टार्ट कर दिए हैं ऐप पे, तो आप लोगों को ये हमारी TRIPLE S app पे मिल जाएगा Complete Course. और इस पूरे कोर्स की फीस है सिर्फ पाँच सौ रुपये और ये पूरे जे एंड के में सबसे कम है और ये आप लोग हर कोई, मैं ये मानता हूँ कि अफोर्ड कर सकता है। जो बच्चे पच्चीस पच्चीस तीस तीस हज़ार रुपए की कोचिंग नहीं ले सकते, आप लोगों को ये चीज़ घर बैठे बैठे मिल जाएगी, आप लोग पढ़ सकते हैं। अब दूसरी चीज़ जो हमारा इनिशिएटिव चल रहा है कि हम लोग ऐसा एटमॉस्फेयर आप लोगों तक पहुंचा दें कि आप लोगों को बस कुछ नहीं करना, हैवी जो बहुत ज़्यादा फीस है जो हम लोगों को पे करनी पड़ती है उसको अवॉइड करके जो हम लोग चाहते हैं कि ऐसा एटमॉस्फेयर जे एंड के में क्रिएट कर दें कि बहुत ही मिनिमम रेट में, अफोर्डेबल प्राइस में हर एक बच्चा अपने घर पे बैठ के पढ़े। आपको जम्मू आने की ज़रूरत नहीं है, आपको श्रीनगर जाने की ज़रूरत नहीं है दूर दूर के डिस्ट्रिक्ट से। तो अभी के लिए हमारा जो इनिशिएटिव है लाइब्रेरीज का, हम लोगों ने दो ओपन कर दी हैं, जिसमें पहली आप लोगों को बता दें हमारी जम्मू में है। जम्मू में परेड ग्राउंड के अपोजिट जो कोई भी रहता है इस जगह पे आप लोगों को आना चाहते हैं तो आ सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेरी आप इस नंबर पर पूछ सकते हैं। और जो दूसरी लाइब्रेरी हम लोगों ने ओपन की है वो करी है हम लोगों ने उधमपुर में, और बहुत जल्द हम लोग आपको बता दें तीसरी लाइब्रेरी जो हमारी जिस डिस्ट्रिक्ट में ओपन होने वाली है उसके लिए बहुत सारे बच्चों ने मैसेजेस किए हैं, तो मैं उसके बारे में आपको डिटेल तब बताऊंगा जब वो ओपन होने वाली होगी। अगर कोई क्वेरी आपको है तो आप लोग इन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। July 3rd Week के Current Affairs में कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं, हर साल बहुत सारे इंडेक्स आते हैं, बहुत सारी रैंकिंग्स आती हैं, तो इन रैंकिंग, रैंकिंग्स के बारे में आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। आ, किस में इंडिया का क्या रैंक रहा है। तीन तरीके से क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। पहला कि इंडिया का रैंक क्या रहा है, दूसरा क्वेश्चन इसमें ऐसा बनने फ्रेम होता है कि टॉप किसने किया है, और तीसरा फ्रेम आजकल इस तरीके से कर रहे हैं जो डिफिकल्ट करने के लिए कि ये इंडेक्स दिया किसने। ठीक है, तो हम तीनों को डिस्कस करेंगे। आ, इससे पहले भी मैंने आप लोगों को जो दो हज़ार इक्कीस के जितने भी इंडेक्स थे उन सब के बारे में पहले ही आपको पढ़ा दिया है, लेकिन अब आपको जैसे जैसे नए इंडेक्स आ रहे हैं तो इनको याद करना है। अगर आपने पुराने Notes बनाए हैं तो उसमें ही मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप लोग ऐड ऑन कर लीजिएगा, अगर नहीं किए तो कोई बात नहीं, साथ साथ में पढ़ते रहेंगे। अब पहला इंडेक्स क्या आया है यहाँ पे हम देखते हैं, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स की बात करेंगे। पहला बात करेंगे इंडिया का रैंक इसमें क्या रहा है। इंडिया का रैंक रहा है यहाँ पे एक सौ पैंतीस, जो मैंने आपको बताया। इसको आपको इसी तरीके से करना है। इंडिया वन थर्टी फिफ्थ रैंक पे रहा है इस बार।
टोटल कितनी कंट्रीज थे? आउट ऑफ 146 कंट्रीज थे। दूसरा क्वेश्चन फ्रेम होता है कि टॉप किसने किया है, टॉप किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था आइसलैंड के द्वारा, इसको भी आप लोग लिख लेना। और तीसरा क्वेश्चन बनता है कि ये एक रिपोर्ट दी किसने है, तो ये दी गई है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, डब्ल्यूएफ के द्वारा यहाँ पे आई है। होमवर्क मैं आपको देता हूँ, आपका होमवर्क क्या है चलो मैं आपको बता देता हूँ। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का, फोरम का हेडक्वार्टर कहाँ पे, अगर एग्जामिनर पूछता है तो वो है जिनीवा में, ठीक है। हेडक्वार्टर्स पे क्वेश्चंस बनते हैं, आपके सिलेबस में भी मेंशन है इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल और रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस, तो उनके ऑर्गेनाइजेशन इनके हेडक्वार्टर्स आपको बताना चाहिए। जिनीवा कहाँ पे है, तो ये स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। हर एक जो भी हमारे यहाँ पे आप लोग देखते हैं, जितने भी कोई ऑर्गेनाइजेशंस आती हैं उनके आपको पता होने चाहिए हेडक्वार्टर कहाँ पे है। नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड की अगर हम बात करें, अभी हाल ही में July 2022 में director general of foreign trade के ने इंट्रोड्यूस करा है पेपर इंपोर्ट मॉनिटरिंग सिस्टम, यानी कि जिसका नाम क्या है शॉर्ट फॉर्म में PIMS। देखो जो बैंकिंग एग्जाम्स है ना, मैं आपको बताता हूँ वहां पे क्वेश्चन इसमें कैसे फ्रेम होता है। वहां पे आपको दे देंगे कि PIMS अभी हाल ही में director general of foreign trade ने इंट्रोड्यूस किया, बताओ इसमें M क्या है, या यहाँ पे पूछ लिया जाएगा कि बताओ I क्या है। तो ये आपको बताना चाहिए कि PIMS है क्या, तो यह है पेपर इंपोर्ट मॉनिटरिंग सिस्टम। इसके तहत कोशिश की जाएगी to change the import policy for major paper products. तो, तो जो पेपर प्रोडक्ट्स के के रिलेटेड एक इंपोर्ट पॉलिसी जो है अभी हाल ही में लॉन्च की गई है DGFT के द्वारा, यानी कि डायरेक्टर जनरल फॉरेन ट्रेड के द्वारा। तो अब ये क्वेश्चन बनता है कि कब से इंप्लीमेंट होगा, तो देखो ये इंप्लीमेंट होगा 1 अक्टूबर 2022 से। अब ऐसी ही एक पॉलिसी, ऐसी तो नहीं बट इसी के तरह मिलती जुलती अभी हाल ही में सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन कर दिया गया है, ठीक है। आपके लिए मैं आप दो क्वेश्चन यहाँ पे बनाऊंगा, देखते हैं कितने बच्चे जो इसका आंसर करेंगे। पहली, पहला क्वेश्चन क्या है, इंडिया ने इसको कब बैन किया है, और हम लोग वर्ल्ड प्लास्टिक ये जो single use plastic ban day इस तरीके से एक डे सेलिब्रेट करते हैं, आपको बताना है कि वो डे कब होता है। ये दो क्वेश्चंस आपको मैं पूछ रहा हूँ, देखते हैं कितने बच्चे कमेंट बॉक्स में आंसर करेंगे बिना पुराने Notes को चेक किए, ठीक है। ये क्वेश्चंस बनते हैं पेपर में। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड के ऊपर। अभी हाल ही में एक स्पेस स्टार्टअप है, स्पेस टेक स्टार्टअप। अब जो बच्चे कहते हैं कि स्पेस एंड टेक्नोलॉजी में क्या क्वेश्चन बनते हैं, क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, स्पेस एंड टेक्नोलॉजी में एज सच कोई थ्योरेटिकल पार्ट नहीं है। आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा तो कंफर्म है वो Current Affairs के ऊपर ही होगा, या फिर आपसे ये पूछा जा सकता है कि पहली सैटेलाइट कौन सी थी, ये तरीके से बन सकते हैं। स्पेस एंड टेक की अगर हम बात करें, अभी हाल ही में which space tech startup recently inaugurated Rocket Factory 1, India's first ever rocket facility for 3D printed rocket engines. ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपका पेपर में बन सकता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, दो तरीके से फ्रेम हो सकता है। पहला क्वेश्चन तो आपका इसी तरीके से पूछा जा सकता है कि कौन सी ऐसी है स्पेस टेक स्टार्टअप जिसने किया है, तो वो है अग्निकुल कॉस्मोस। लेकिन एग्जाम में ये क्वेश्चन इस तरीके से भी बन सकता है कि किस के साथ मिलके कहां पे किया गया है ये, ये आईआईटी मद्रास के रिसर्च पार्क में किया गया है, तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। दोनों तरीके से याद रखना। पहला, अग्निकुल कॉस्मोस ने किया है हाल ही में क्या, रॉकेट फैक्ट्री वन इन्होंने इनॉग्रेट करी है, उसमें होगा क्या? उसमें होगा three D printed rocket engine, बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको याद रखना। इस तरीके के क्वेश्चंस ही आपके बनेंगे। आईआईटी मद्रास कहाँ पे ये रिसर्च पार्क, तो ये चेन्नई तमिलनाडु में है। आ, तो आपको सिर्फ इतना ही याद रखना है। नेक्स्ट पे आते हैं वापस से आईआईटी मद्रास के रिलेटेड ये क्वेश्चन है। अभी हाल ही में drug controller general of India यानी कि डीसीजीआई के द्वारा अप्रूव किया गया है इंडिया का पहला। अब जो बच्चे हमारे साथ Current Affairs पढ़ते हैं उनको पता चल चुका होगा कि ये इंपॉर्टेंट है। रीजन क्या है, जब भी इंडिया में कोई भी ऐसी चीज होती है जो पहली बार हो रही है, अगर मैं बात करूं आपके जो स्टेट के एग्जाम्स होते हैं जितने भी आपके एसएसबी के द्वारा कंडक्ट करवाते हैं, सर्विस सिलेक्शन बोर्ड के द्वारा, या जो एसएससी के द्वारा कंडक्ट करवाते हैं, या फिर जो आपके यहाँ पे जितने भी एग्जाम्स होते हैं उनमें ये क्वेश्चंस बनते हैं, हाईलाइटेड क्वेश्चंस होते हैं। उनमें ये नहीं पूछा जाता कि एमओयू किसने साइन किया था, कहाँ किया था, बहुत रेयर होता है कि ये पूछा जाता है। इनमें पेपर्स में एसएससी हो गया या जितने भी स्टेट्स के एग्जाम हो गए उनमें क्वेश्चन पूछा जाता है। अब क्या है, इंडिया के द्वारा पहला है और इंडिजिनियस है। अब इंडिजिनियस जब भी वर्ड आता है, मैंने आपको बताया बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यू एच पी वी, अब ये क्या है, ये है quadrivalent human papillomavirus vaccine to treat cervical cancer in women. देखो सर्वाइकल कैंसर की प्रॉब्लम वुमेन में बहुत ज्यादा पाई जाती है, तो इसको ट्रीट करने के लिए पहली बार इंडिया ने खुद, यानी कि इंडिजिनियस का मतलब है कि किसी की मदद नहीं ली, किसको बनाने के लिए, क्यू एच पी वी। अब यहाँ पे आपको ये इसकी भी फुल फॉर्म याद रखनी है, हो सकता है आपसे पूछा जाए पेपर में पी स्टैंड फॉर, तो ये किस कंपनी के द्वारा बनाया गया, तो ये अभी हाल ही में किस कंपनी के द्वारा बनाया गया है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ये बनाया गया है आ, अभी अप्रूव किया। और साथ में आपको बता दूं ये एआई बेस्ड टूल है जिसके द्वारा यहाँ पे प्रिडिक्ट भी किया जाएगा कि कैंसर कॉजिंग जीन्स कौन से हैं, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। अब ये बनाया किसने है आपको ये याद रखना है। आईआईटी मद्रास के साथ यहाँ पे एक और चीज मैं बता दूं, आईआईटी मद्रास जो है यहाँ पे, अब आईआईटी मद्रास ने यहाँ पे क्या किया है, आईआईटी मद्रास ने डेवलप किया है यहाँ पे पहली चीज आ, इसके तहत आपको मैंने जो चीजें बताई हैं। दूसरी चीज अगर हम बात करें आ, कि किस इंस्टीट्यूट ने यहाँ पे अगर हेल्प करी है, तो ये किसने की है यहाँ पे, आ, तो ये एक सेकंड रुकिएगा यहाँ पे, आ, हाँ, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। अब serum institute of India important क्यों है, मैं आपको एक और चीज बता देता हूँ। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने हमारा एक कोविड के दौरान वैक्सीन भी बनाया था, आपको बताना है कि उस वैक्सीन का नाम क्या था। दूसरी चीज, जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के मालिक है या चेयरपर्सन है, इन्हें भी एक बहुत बड़े अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। ये दोनों आपका होमवर्क है, आपको बताना है कि ये दोनों क्या थे। पहला ऐसा सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा हमारा वैक्सीन का नाम क्या था और जो अवार्ड से सम्मानित किया गया था चेयरमैन को। अब दोनों चीजें बतानी है, अवार्ड कौन सा था और चेयरमैन का नाम क्या था, चेयरपर्सन का नाम क्या था। तो ये दोनों चीजें आपका होमवर्क है। आज होमवर्क पुराने Current Affairs पर चलेगा, तो देखते हैं कितने बच्चे ऐसे जो पुराने भी रिवाइज करते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी कंपनी है जिसने डेवलप करा है इंडिया का इंडस्ट्री का पहला और दुनिया का fastest dynamic random access memory. अब देखो डी रैम एस रैम आप लोगों ने कंप्यूटर में भी पढ़ा होगा। डी रैम होता है हमारा डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी और एस रैम होता है हमारा स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। अगर आपसे कोई पूछे कभी कि इन दोनों में से फास्ट कौन सा है, तो याद रखना स्टैटिक जो है वो ज्यादा फास्ट होता है डी रैम से भी, ठीक है। ये क्वेश्चन कंप्यूटर का यहाँ पे मैं बता देता हूँ। तो हाल ही में किसने किया है यहाँ पे, आ, तो कौन सी कंपनी है? सैमसंग ने अभी हाल ही में दुनिया का फास्टेस्ट ग्राफिक्स चिप बनाया है, ठीक है। तो ये याद रखना, इसका आ, नाम भी D R D RAM chip ही है, आ, जो फास्टेस्ट स्पीड और इम्प्रूव पावर एफिशिएंसी जो है वो यहाँ पे देगा। तो ये पहली चीज याद रखना, किसके द्वारा बनाया गया है दुनिया का फास्टेस्ट, तो ये बनाया गया है सैमसंग के द्वारा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में कौन सी स्टेट ऐसी है जिसने recently became the first and the only state in India to have its own internet. ये हम लोगों ने हमारे इंस्टाग्राम पे भी पोस्ट कर देते हैं, ये सारी चीज़ें जो हाईलाइटेड होती है और जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ताकि अगर आप लोग कभी स्क्रॉल कर रहे हैं तो आपको वहाँ पे भी चीज़ें दिख जाए। तो जिन लोगों ने अभी तक हमें वहाँ पे फॉलो नहीं किया, आप लोग कर सकते हैं। मैं हैंडल यहाँ पे लिख देता हूँ, triple S underscore Sumit Puri, आप लोग वहाँ पे कर सकते हैं। आपको वहाँ पे इस तरीके के काफ़ी पोस्ट दिन भर अपलोड होते रहते हैं, तो आपको कई बार ये चीज़ें भी याद रह जाती है एग्जाम में। अब देखो किसने किया है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओनली स्टेट ऐसी है इंडिया की जिसने खुद की इंटरनेट सर्विसेज जो है वो लॉन्च की है। किसके द्वारा किया गया है? ये किया गया है केरला के द्वारा। और केरला का जो यहाँ पे अगर हम बात करें, जो सर्विस प्रोवाइडर है, इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है, तो इस प्रोजेक्ट का नाम है के फोन। तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। इसके तहत कोशिश की जाएगी। यहाँ पे 2019 में ऑफिशियली गवर्नमेंट ने, जो केरला की गवर्नमेंट है उन्होंने किया था, तब भी हम लोगों ने ये न्यूज़ को हाईलाइट किया था। क्यों किया था? क्योंकि जे एंड के में यहाँ पे इंटरनेट बैन था उस समय, जब 2019 में केरला ने ये कहा था कि हम लोग बेसिक राइट के तहत, यानी कि जो इंटरनेट कनेक्शन है उसको एक बेसिक राइट के तहत हर एक इंसान तक पहुंचाएंगे, और उस समय जे एंड के पूरे में इंटरनेट बैन था। तो चलो वो तो पुरानी बातें थी। अभी की बात करें तो केरला ने वही 2019 का जो उनका प्रोजेक्ट है उसको अब इम्प्लीमेंट कर लिया है। तो यहाँ पे अब आप लोगों के सामने है कि इंडिया स्टेट का जो पहला पहली स्टेट ऐसी बनी जिसका खुद का इंटरनेट सर्विसेज होंगी, तो वो है केरला। एसडीजी गोल्स में सबसे ऊपर केरला जाती है। इसके अलावा केरला का लिटरेसी रेट भी सबसे ज़्यादा है। तो ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट पे चलते हैं। और जैसे ये क्वेश्चन बनता है कि पहली स्टेट कौन सी बनी है, इन पे क्वेश्चंस बनते हैं कि पहली स्टेट कौन सी है जो कि ऑर्गेनिक बनी थी, ठीक है।
वो कौन सी थी? सिक्किम। अब यहीं पे एक क्वेश्चन आपको बता देता हूँ, सिक्किम ऑर्गेनिक बनी थी, सिक्किम किसका साथ दे रही है? लद्दाख का साथ दे रही है। क्यों? 2025 तक लद्दाख को ऑर्गेनिक बनाने के लिए। वहीं सिक्किम क्या कर रही है? जे एंड के का भी साथ दे रही है। किसके लिए? जो हमारे यहाँ पे जितने भी हार्वेस्टिंग होती है, जिन भी चीज़ों की, सैफरॉन हो गया खासतौर पे, इन सब चीज़ों को ऑर्गेनिक वे में किस तरीके से ज़्यादा इंप्रूव क्वालिटी में बनाया जाए, उसमें भी सिक्किम जम्मू कश्मीर का साथ दे रही है। और सिक्किम साथ दे रही है किसका? पूरा इंडिया का, ताकि जो इंडिया को है ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ किस तरीके से लेके जाए। इसी तरीके से फर्स्ट स्टेट अगर हम बात करें तो जो पहली स्टेट कौन सी थी जिसने एलपीजी कनेक्शन दिए थे, वो थी हिमाचल प्रदेश। ठीक, पहली स्टेट कौन सी थी? ये रिसेंट जो न्यूज में थे वही बता रहा हूँ। जो रेबीज फ्री बनी थी वो कौन सी है? वो थी हमारी गोवा। ये क्वेश्चन सीडीएस के पेपर में भी आया था। तो ये बेसिक है, फर्स्ट स्टेट जितनी भी ऐसे इस तरीके से आता है ना, जो पहली स्टेट बनी है, ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर सेवन की अगर बात करें, अभी हाल ही में कौन सा बैंक ऐसा है जिसने रिसेंटली पहला प्राइवेट सेक्टर बैंक बना है to integrate with the new e filing portal of the income tax department. देखो, इनकम टैक्स के द्वारा अभी हाल ही में एक नया जो है ई फाइलिंग जो है पोर्टल लॉन्च किया गया है, ताकि जितने भी बंदे हैं जो अपनी इनकम टैक्स भर सकते हैं। अब लास्ट डेट 31 जुलाई है, ये अगर कोई बच्चा यहाँ पे देख रहा है जो जॉब भी कर रहा है, आप लोग भी फाइल कर लीजिएगा। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, अगर इनकम उस आ, आपकी स्लैब में नहीं भी आती तब भी फाइल कर लीजिएगा, अगर कम है तब भी। तो ये अच्छी चीज़ रहती है आईटीआर फाइल करना, आपका एक रिकॉर्ड रहता है, बैंक में लोन लेना आसान हो जाता है। लेकिन पहला ऐसा कौन सा प्राइवेट बैंक बना है जिसने इंटीग्रेट करा है इस पूरे पोर्टल को अपने बैंक के उसमें, आ, बैंक की जो साइट्स होती हैं, जो बैंक की नेट बैंकिंग होती है, उसमें इसको ऐड किया है ई फाइलिंग पोर्टल को। तो ये कौन सा है? तो ये किया गया है कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा। अब देखो, ये भी न्यूज जो है ये नई नहीं है। 2019 में आ, इन्होंने कहा था कि आ, ये करेंगे, 2021 में इनफैक्ट इन्होंने कहा था, तो अब ये इंप्लीमेंट कर रहे हैं, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। पहला प्राइवेट सेक्टर कौन सा बना है बैंक? वो है कोटक महिंद्रा बैंक। नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट के ऊपर। अभी हाल ही में recently the Khadi and village industry commission, जिसे हम केवीआईसी भी कहते हैं, इन्होंने लॉन्च करा है एक knowledge portal develop by the centre of excellence for Khadi to provide design direction to the Khadi institution. अब केवीआईसी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के तहत, जो किस मिनिस्ट्री के अंदर आती है। देखो, अब क्वेश्चन ये नहीं है कि जो पोर्टल लॉन्च किया उसका नाम क्या, उसका नाम है नॉलेज पोर्टल। ठीक है, पहली चीज तो आपको ये पता होना चाहिए, नॉलेज पोर्टल उसका नाम है। ठीक, दूसरी चीज, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है, तो किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है ये केवीआईसी जो है, Khadi village and Khadi and village industry commission, तो ये किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है? तो ये काम करती है एमएसएमई मिनिस्ट्री के अंडर। होमवर्क नोट कर लीजिएगा, होमवर्क है कि आपको बताना है कि इस समय इसके मिनिस्टर कौन है। पहले नितिन गडकरी थे, अब नहीं है। पहले नितिन गडकरी थे, इस समय वो नहीं है। आपको बताना है कि इस समय कौन होगा खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज का कमीशन का सॉरी एमएसएमई का कौन है इस समय मिनिस्टर? और जो नितिन गडकरी है वो किसके हैं? नितिन गडकरी हैं इस समय हमारे ministry of road transport and highways authority के, ठीक है, इसके है इस समय मिनिस्टर। कॉन्स्टिट्यूएंसी नितिन गडकरी की नागपुर है, इनके आप लोग बताइएगा कहाँ पे और किसका कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी भी है इनकी। नेक्स्ट पे बात करते हैं, अभी हाल ही में वर्ल्ड यूथ स्किल डे जो है ऑब्जर्व किया गया, किस डेट को मनाया जाता है? 15 जुलाई को। और मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ, जब मैंने अपनी तैयारी शुरू करी थी उस दिन भी डेट थी 15 जुलाई। मुझे ये चीज़ याद है क्योंकि मैंने जब ये शुरू करी थी अपनी तैयारी, उस दिन वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे था, तो मैंने सोचा था कि कोई एक नई स्किल्स को अगर हो सकता है कि हम भी डेवलप करेंगे। वो तैयारी चलते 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 आज यहाँ तक पहुँच चुकी है, 8-9 साल पुरानी बात है ये। आ, तो वर्ल्ड यूथ स्किल डे कब मनाया जाता है? 15 जुलाई को ही ऑब्जर्व किया जाता है। बहुत सारे बच्चे पता है क्या है, अब आज हम लोगों ने जो एक्स्ट्रा एक इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे ऐसे आपके साथ डिस्कस करी कि मैंने अपनी तैयारी शुरू करी थी इस डेट को। मान लीजिए पेपर में ये क्वेश्चन आएगा, आपको ऑटोमेटिकली ये चीज स्ट्राइक करेगी कि हाँ सर ने बोला था कि हम लोगों ने किया था। इसीलिए मैं जो एक थोड़ी सी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देता हूँ ना, तो वो आपको कभी ना कभी पेपर में जरूर हेल्प करेगी, ये मैं मान के चलता हूँ। नेक्स्ट पे बात करते हैं इसी पे कि इसकी थीम क्या थी, इस साल इसकी थीम क्या थी। तो इसकी थीम थी transforming youth skills for the future, जिस चीज को लेके हमने शुरू किया था। सोचा नहीं था कि कभी खुद पढ़ते पढ़ते यहाँ तक पहुंचे क्योंकि आपको आज चीजें पढ़ा पाएंगे, लेकिन आज ये चीजें हो रही हैं और काफी अच्छा लगता है। चलो नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी इंडियन प्लेसेस हैं जिनको फिफ्टी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डेस्टिनेशन के में ऐड किया गया है टू एक्सप्लोर। अब देखो ये क्वेश्चन क्या है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। किस फॉर्म में पेपर में ये क्वेश्चन ऐसे नहीं पूछा जाएगा। पेपर में क्या पूछा जाएगा? पेपर में आपसे पूछा जाएगा कि बताओ ये जगह कहाँ पे है, यानी कि आपको इन्हीं के रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं। पहले तो बात करेंगे इसी क्वेश्चन के ऊपर कि हाल ही में जो अभी टाइम मैगजीन ने लिखी अपनी निकाली है, पहली लिस्ट निकाली है वर्ल्ड की ग्रेटेस्ट प्लेसेस ऑफ 2022, तो इसमें कितनी जगह है इंडिया से? तो इसमें दो जगह है इंडिया से। आंसर है अहमदाबाद और केरला। अहमदाबाद के बारे में अब आपको ये पता होना चाहिए कि ये यूनेस्को की पहली हेरिटेज सिटी थी इंडिया से, ठीक है। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है, ये भी मैं बता देता हूँ। और केरला के बारे में तो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया, के फोन निकाला, लिटरेसी रेट बहुत ज़्यादा है, अपना इंटरनेट सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आंसर होगा आपको ऑप्शन नंबर डी, लेकिन ये दोनों जगह आपको पता होनी चाहिए। पेपर में इसी तरीके से भी हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए कि बताओ कौन सी ऐसी हैं जो अभी हाल ही में टाइम मैगजीन के द्वारा यहाँ पे ऐड की गई है। इसके अलावा बहुत सारी जगहें हैं जो ऐड की गई हैं, सियोल है, इसके अलावा आपकी अगर हम बात करें यूएई का है, पार्क सिटी है, बहुत सारी चीज़ें हैं, भूटान भी इसमें लिस्ट में है। तो सबको याद नहीं रखना, बस आपको इंडिया की याद रखनी है। ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रीज़न क्या है, अभी हाल ही में एक मैक्सकॉट निकाला गया है। मैक्सकॉट क्या होता है, जो आप यहाँ पे जिस तरीके से देख सकते हैं, हर एक अगर हम बात करें ओलंपिक्स की, अगर हम बात करें पैरा ओलंपिक्स की, अगर हम बात करें यहाँ पे जो हमारे खेलो इंडिया गेम्स हुए थे, हर एक में क्या होते हैं मैस्कॉट।
पहले पेपर में स्पोर्ट्स सेक्शन को नहीं लिया जाता था, पिछले साल ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है यूपीएससी में, ठीक है। तो ये छो, थो, थोड़ी छोटी छोटी चीजें हैं जो कई बारी आपको पूछी जा सकती हैं। अभी हाल ही में एक मैस्कॉट लॉन्च किया गया है, किसके द्वारा? डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स, जो कि किसका पार्ट है, ministry of consumer affairs, food, public distribution and empowering consumer and creating awareness, इनके द्वारा भी हाल ही में यहाँ पे निकाला गया है। और आपको बताना है इसका नाम क्या है। इनका नाम है जागृति। अब जागृति को आप लोग याद रख सकते हैं क्योंकि इन्हीं की टैगलाइन है जागो ग्राहक जागो। तो इन्होंने यहाँ पे मैस्कॉट लॉन्च किया है ताकि जितनी भी अवेयरनेस है कि लोगों को उनके राइट्स के बारे में वो पता चले, फॉर एम्पावरिंग कंज्यूमर्स। तो ये आप लोगों को याद रखना है। जागृति मैस्कॉट अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है इनके द्वारा, ठीक। आ, तो ये चीज आपको याद रखनी है। अब जागृति का मतलब भी क्या होता है? इनका मतलब होता है अवेकनिंग या फिर विजिलेंस, जागृति के बारे में। तो इसको याद रखना, जागो ग्राहक जागो से आप लोग याद रख ही लोगे। जागृति यहाँ पे लॉन्च किया गया है इनके द्वारा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी स्टेट है जिसने अभी एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसका नाम है Namsai declaration with Assam to resolve border dispute. अब ऐसा नहीं है कि बॉर्डर डिस्प्यूट हमारे हमेशा हमारे कंट्रीज के साथ ही होते हैं, नेबर कंट्रीज के साथ। कई बार स्टेट्स में भी आपस इस तरीके के विवाद देखने को मिल सकते हैं, जिसमें एक अगर हम बात करें, एक हमारे यहाँ पे रिवर है कावेरी रिवर, इसको लेके भी दो स्टेट्स के बीच में विवाद चल रहा है। ये मैंने आपको रिवर एंड लेक्स में पढ़ाया है। आज सारे आपके जितना भी होमवर्क के क्वेश्चंस है ना, सारे आपको पुरानी चीजें रिवाइज करवाएंगे। तो मुझे बताओ किन दो स्टेट्स के बीच में कावेरी रिवर को लेके विवाद चल रहा है। लेकिन अब बात करते हैं नामसाई डिक्लेरेशन बहुत इंपॉर्टेंट होगा। रीजन क्या है, दो स्टेट्स ने इसको साइन किया है। कौन कौन सी स्टेट्स हैं? एक तो है आपकी अरुणाचल प्रदेश, दूसरी है आपकी असम। यानी कि अरुणाचल प्रदेश ने और किसने, असम ने यहाँ पे इसको साइन किया है, जिनको आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये दोनों सीएम है यहाँ पे। आ, नाम क्या है, एक का नाम है बिस्मा शर्मा, जो कि किसके, आ, हेमंत बिस्वा शर्मा है, किसके सीएम है ये, तो ये सीएम है असम के, ठीक। और जो अरुणाचल प्रदेश के सीएम है उनका नाम क्या है, उनका नाम है आ, पेमा खंडू जी, ठीक। बट आपको मेरे को बताना है कावेरी रिवर के ऊपर जो विवाद है वो किन के बीच में चला, और ये जो डिक्लेरेशन यहाँ पे की गई है इसका नाम भी याद रखना। पेपर में डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि नामसाई डिक्लेरेशन किस किस के बीच में सॉल्व की, आ, की गई है। ये जो डिस्प्यूट चलता आ रहा था बहुत टाइम से, इसको यहाँ पे ख़त्म किया गया है, एक प्रॉपर यहाँ पे एग्रीमेंट किया गया है, डिक्लेरेशन की गई है। तो ये बस आपको इतना ही याद रखना है। एग्जाम में आपसे यही पूछा जाएगा कि किन किन के बीच में किया गया है।
और ये डिस्प्यूट अगर मैं आपको बताऊं ये कब का चल रहा है, तो ये 1873 का चल रहा है। ऐसा नहीं है कि आज़ादी के बाद हुआ है ये। बेसिकली जो बॉर्डर डिस्प्यूट है 1873 का चल रहा है, जो कि ब्रिटिश के द्वारा स्टार्ट किया गया था इंटरलाइन रेगुलेशन के तहत। तो इतना याद रखना, इससे ज़्यादा आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। बट हाँ, हो सकेगा तो इसके बारे में पूरा डिटेल पढ़ लेना। कल को आप अगर मेंस देने जाते हो तो आपको वहाँ पे हो सकता है ये चीज़ें देखने को मिले। नेक्स्ट पे आते हैं। अभी हाल ही में कौन name the following places that was recently named as the first cultural and tourism capital of the Shanghai Cooperation Organisation. बहुत इंपॉर्टेंट होगा ये भी। रीजन दो है इसको याद रखने के और रीजन दो है आपको इसको नोट करने के। पहला, एससीओ की बात करें, मोस्ट कंफ्यूजिंग क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है कि एससीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। ठीक है, बहुत सारे बच्चे कहते हैं शंघाई है तो शंघाई में होगा, लेकिन आपको बता दूं इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग में। बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसमें। ठीक, अब दूसरी चीज अगर हम बात करते हैं, अब ये क्या है, अब पहली बार कोई कल्चरल और टूरिज्म कैपिटल बनाई गई है एससीओ के द्वारा, वो कौन सी है, वो कहाँ पे है, तो वो याद रखना वो है वाराणसी, उत्तर प्रदेश में। किसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये? ये है पीएम मोदी की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी है वाराणसी। आ, तो ये याद रखिएगा। साथ ही साथ एससीओ की बात करें, एससीओ के हेड कौन है, जो सेक्रेटरी जनरल है वो है जैंग मिंग। कहाँ से है, नाम से गेस कर सकते हो, चाइना से ही है। तो इन्होंने अभी हाल ही में अनाउंस किया था, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, कहाँ पे हुई थी, बीजिंग में। बीजिंग क्या है, हेडक्वार्टर। हेडक्वार्टर को भी याद रखना, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि कल्चरल टूरिज्म कैपिटल जो है हाल ही में किसको बनाया गया है शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, तो वो है वाराणसी के को बनाया गया। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की अगर हम बात करें, अभी हाल ही में कौन सा बैंक ऐसा है जिसने रिसेंटली लॉन्च किया है digital platform for opening national pension system NPS के लिए account using mobile phone along with pension fund regulatory and development authority, यानी कि पीएफआरडीए के तहत। अब यहाँ पे किसने किया है ये, तो ये किया गया है बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। बैंक ऑफ इंडिया ने पीएफआरडीए के साथ मिलके क्या किया है कि जो भी एनपीएस अकाउंट होते हैं वो अब आप अपने मोबाइल फोन पे भी ओपन कर सकते हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा एनपीए एनपीएस अकाउंट्स को ओपन करने के लिए, तो ये पहली चीज़ याद रखना। इसके अलावा यहाँ पे और बहुत सारे फीचर्स रखे गए हैं, यानी कि क्यूआर कोड को स्कैन करो तो आप लोग डायरेक्ट वेबसाइट पे चले जाओगे जहाँ से आप लोग आ, कर सकते हो। अब क्यूआर कोड की बात अगर यहाँ पे आई है, देखो क्यूआर कोड किसमें लगाए गए हैं, जो जम्मू कश्मीर की हैंडक्राफ्ट मार्केट है, यानी कि अगर मैं बात करूं जो हमारे कारपेट इंडस्ट्रीज है, उस पर अब क्या होगा, क्यूआर कोड होंगे। अब ये क्यूआर कोड से क्या होगा, क्यूआर कोड के अगर हम लोग स्कैन करेंगे हमें पता चल जाएगा कि जम्मू कश्मीर से है या नहीं। अब दूसरी चीज, इसकी शिपमेंट भी की है, किस जगह पे की है, यूरोप में, यहां से भेजे गए हैं क्यूआर कोड के साथ। अब जो हमारे हैंडमेड कारपेट्स हैं इसको जीआई टैग भी मिल चुका है 2016 में। ये चीज़ें छोटी छोटी पता होनी चाहिए, पेपर में पूछी जा सकती हैं। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में कौन सा बैंक ऐसा है जिसने रिसेंटली रिकॉग्नाइज करा है, जिसको रिसेंटली रिकॉग्नाइज किया गया है वर्ल्ड बेस्ट एसएमई बैंक के द्वारा? किसके ने किया है? यूरोमनी ने फॉर द सेकेंड टाइम, यानी कि पिछली बार भी ये था। आंसर मैं आपको बता दूं, डीबीएस बैंक जो है इसको किया गया है। पहले डीबीएस बैंक को किस नाम से जाना जाता था, कई बार अगर आपसे ये पूछा जाए तो डीबीएस बैंक को पहले जाना जाता था यहाँ पे नहीं, एक चीज और यहाँ पे मैं आपको पहले बता दूं, इस बैंक के रिलेटेड डीबीएस बैंक को अभी हाल ही में वर्ल्ड बेस्ट एसएमई बैंक का अवार्ड तो मिला ही है और ये लगातार दूसरी बार मिला है। अगर आपसे कोई पूछे पहले एडिशन में किसको मिला था, तब भी इसी बैंक को मिला था। ठीक, ये दोनों चीज याद रखना। बेस्ट, इसमें बहुत सारी कैटेगरीज थी। डीबीएस बैंक को भी हाल ही में जो अवार्ड मिला है, इसके अलावा डीबीएस बैंक जो है इसको पहले जाना जाता था the development bank of Singapore, लेकिन अब इसको डीबीएस बैंक के नाम से ही जाना जाता है। ठीक है, तो ये याद रखना, सिंगापुर इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी मिनिस्ट्री ऐसी है जिसने रिसेंटली लॉन्च किया है रिपोस पे, जो कि मोबाइल इलेक्ट्रिक चार्जिंग प्लेटफॉर्म होगा, और फिजिटल। अब ये क्या है? अब फिजिटल जो है ये चीजें क्या, आप देखो यहाँ पे कंफ्यूज मत करना, ये मोबाइल इलेक्ट्रिक चार्जिंग आपका ये नहीं है कि आप लोग अपने मोबाइल को इलेक्ट्रिकली चार्ज कर पाओगे। रिपोस पे जो है यहाँ पे अभी हाल ही में, पहले तो बता दूं किसने किया है ये लॉन्च, तो ये किया गया है एमएसएमई मिनिस्ट्री के द्वारा। ठीक, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के द्वारा, जो मैंने अभी आपसे पूछा था, मैं आपको यहाँ पे बता ही देता हूँ कि कौन है इस समय मिनिस्टर, तो इनका नाम है नारायण तत्तू राणे जी। ठीक है, इन्होंने अभी हाल ही में लॉन्च किया है क्या, दो चीजें की हैं, एक तो आ गया आपका रिपोस पे, ठीक, और दूसरी चीज क्या है ये, दूसरी चीज है आपकी फिजिटल। अब ये दो चीजें यहाँ पे लॉन्च किया। फिजोस पे में क्या होगा, यहाँ पे क्या है, ये एक प्लेटफॉर्म है जिसके तहत अगर मान लीजिए आप ऑर्डर कर सकते हैं एक मोबाइल इलेक्ट्रिक चार्जिंग व्हीकल, यानी कि अपनी ऐप पे, ताकि वो आए और आपके जो व्हीकल है उसको चार्ज कर जाए। मोबाइल मतलब यहाँ पे आपका व्हीकल होगा ये, ठीक है। मोबाइल वैन जैसे आप लोगों ने सुनी होंगी कि एटीएम्स के लिए भी होती हैं बहुत सारी, तो इसमें आपको ये एक फैसिलिटी मिल जाएगी। और अगर हम बात करें फिजिटल की या फाइजिटल की, तो इसमें क्या होगा, आ, यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म होगा that will bring credit to fuel customers, यानी कि आप लोग आए, मान लीजिए पैसे नहीं है अभी आप लोगों के पास, आप लोग इसमें अभी ले सकते हैं बाय now पे लेटर के मेथड से, जैसे आपके क्रेडिट कार्ड काम करते हैं उस तरीके से आप लोग पहले कर सकते हो, बाद में आप लोग इसमें फिल कर सकते हो। तो बहुत कम लोगों को इस चीज़ के बारे में पता है, लेकिन ये दोनों आपकी रिसेंटली ऐप और प्लेटफॉर्म जो है लॉन्च किए गए हैं। आज शाम को मैं आपको एक लेक्चर दे दूंगा जिसमें जनवरी से लेके जून तक के जितने भी ऐप या पोर्टल लॉन्च किए गए हैं जम्मू ऑल ओवर इंडिया, उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा ताकि जो आपका एग्जाम है उसमें आपको हेल्प हो जाएगी। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की अगर हम बात करें, ये क्वेश्चन भी हम लोगों ने इंस्टाग्राम पे पहले ही पोस्ट कर दिया था। आ, अभी बात करते हैं यहाँ पे अभी हाल ही में पहली एआई पावर्ड लोक अदालत किस कहाँ पे शुरू की गई है ताकि जितने भी केसेस हैं उनको फास्ट डिस्पोजल किया जाए। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये आप लोग मान के चलिए कि आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि फर्स्ट स्टेट है। अब जैसे मैंने आपको बताया फर्स्ट स्टेट पे क्वेश्चन बनते हैं। किसके द्वारा किया गया है? राजस्थान सरकार के द्वारा ये किया गया है। राजस्थान ने यहाँ पे पहला बनाया है Rajasthan state legal services authority के द्वारा, ताकि जितने भी केसेस हैं वो जल्दी से जल्दी यहाँ पे रिजॉल्व हो सकें। तो ये आप लोग याद रखिएगा। लोक अदालत पहली कौन सी है ए पावर्ड, तो ये है राजस्थान की। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की अगर हम बात करें, Which of the following organization was recently awarded with the Sardar Patel Outstanding ICAR Institute Award under Large Institute category for its overall performance? अभी हाल ही में आ, कौन सी है ऑर्गेनाइजेशन जिसको अवार्ड दिया गया है Sardar Patel outstanding ICAR institute award का under large institute category for its overall performance? तो ये दिया गया है national academy of agriculture research management यानी कि एन ए ए आर एम को यहाँ पे दिया गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर वन आपका इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी नेवल शिप है, ये भी हम लोगों ने अब पोस्ट कर, कर दिया था पहले ही। आप देखते हैं कितने बच्चे ऐसे जो वहां पे भी एटलीस्ट देखते हैं जिसको डीकमीशन कर दिया गया और डीकमीशन किया गया है पैंतीस साल की सर्विस के बाद। तो इसका नाम याद रखिएगा I N S Sindhu ध्वज इसका नाम था, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। वाइस एडमिरल जो हमारे विश्वजीत दास गुप्ता जी, इन्होंने इनकी प्रेजेंस में ये चीज़ हुई, जो जो चीफ गेस्ट सेरेमनी में चीफ गेस्ट थे इस समय, तो सिंधु ध्वज को किया गया है। साथ ही साथ एक और नाम आपको याद रखना ही रखना है, I N S Vikrant. ये क्या है? ये हमारा एयरक्राफ्ट कैरियर है। अब एयरक्राफ्ट कैरियर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये इंडिजिनसली डेवलप्ड है, यानी कि इसको हम लोगों ने खुद बनाया है बिना किसी की मदद के। तो ये चीज़ें बोलने में भी बहुत अच्छी लगती है, तभी मैं बार बार रिपीट करता हूँ। और I N S Sindhu ध्वज को यहाँ पे डिकमीशन कर दिया गया पैंतीस साल के सर्विस के बाद। ठीक, नेक्स्ट पे आते हैं। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी प्लेयर है जिन्होंने विमेन सिंगल जीता सिंगापुर ओपन का, आ, जो कि सुपर 500 ट्रॉफी भी कहा जाती है, while Anthony Sinisuka Ginting from dash won the men single title. अब देखो दोनों याद रखने हैं, लेकिन वुमेन का याद रखना आपका ज्यादा जरूरी है। क्यों? क्योंकि ये जीता गया है पीवी सिंधु के द्वारा।
पीवी सिंधु ने इसको जीता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और अगर हम बात करें जो हमारे मेन टाइटल जीता है सिनुस्का गिंटिंग ने, ये कहाँ से? ये इंडोनेशिया से। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे पीवी सिंधु ओलंपिक्स में दो बार मेडल लेके आई हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं पीवी सिंधु इतनी फेमस हो चुकी हैं कि मुझे नहीं लगता ये क्वेश्चन पेपर में अब आपको पूछा जाएगा। आपको पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है पैरालंपिक्स में जितने हमारे प्लेयर्स ने मेडल जीता था ना टोक्यो पैरालंपिक्स में, उनको एक बार जरूर देख लेना। अवनी लेखारा के ऊपर क्वेश्चंस बने हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, तो ये चीजें आप लोग देख लेना, क्योंकि पीवी सिंधु को सब लोग जानते हैं, ये क्वेश्चन नहीं बनेगा पीवी सिंधु किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, बट जो हमारे पैरालंपिक्स में जिन्होंने जीता था उनको आप लोग पढ़ के जाइएगा। नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे जो है हर साल ऑब्जर्व किया जाता है अक्रॉस the globe, ये किस डेट को मनाया जाता है? पहला क्वेश्चन तो आपके सामने ये है। जो नेल्सन मंडेला डे है ये हर साल मनाया जाता है July 18 को, और इसकी थीम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, do what you can with what you have where you are. बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा इसका थीम को याद रखना, क्योंकि ये जो डेज है ना, जैसे नेल्सन मंडेला डे हो गए, ये बहुत दिनों से बहुत बहुत बार पेपर्स में पूछे जा चुके हैं, तो एग्जामिनर मुझे नहीं लगता ये चीजें बार बार रिपीट करेगा। अगर करेगा तो आप लोगों को एडवांटेज हो जाएगी, पेपर में इजी क्वेश्चन होगा, लेकिन थीम जो है आप लोग पढ़ के जाना, थीम आ सकती है पेपर में। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में according to the Forbes real time ranking, देखो इस पे क्वेश्चन पेपर में नहीं बनते, रियल टाइम रैंकिंग मतलब ये चेंज होती रहती है, लेकिन गौतम अदानी जो है ये फोर्थ रैंक इनका आया है, इन्होंने किसको सरपास किया है पता होना चाहिए, चीजें बेसिक हैं, आपको इतनी नॉलेज तो होनी ही चाहिए। एलन मस्क जो है ये टॉप पे है, एलन मस्क टॉप पे है। गौतम अदानी इस बार फोर्थ रहे हैं, इन्होंने किसको किया है? तो इन्होंने किया है बिल गेट्स को। बिल गेट्स का रैंक हो गया अब फिफ्थ, गौतम अदानी का रैंक है अब यहाँ पे फोर्थ, और अगर हम बात करें एलन मस्क की तो ये तो पहले पे है ही है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो जेफ बेजोस हैं यहाँ पे सेकंड पे, तो ये तो जेफ बेजोस, सॉरी आपको एक और यहाँ पे बता दूं, एक ब्रांड है लुई विट्टॉन, ये जो है ये सेकंड पे है, और जेफ बेजोस इस बार थर्ड पे जा चुके हैं। ठीक है, तो first second third fourth fifth आप लोगों को सब पता चल चुके हैं। गौतम अडानी इंडिया से है, ये तो आपको पता ही होगा, अडानी ग्रुप्स के बारे में सबको नॉलेज है ही। नेक्स्ट पे आते हैं जेसी डैनियल अवार्ड 2021 का, जो केरला का highest film festival film award है, इससे किसको सम्मानित किया गया? तो देखो जो मलयालम फिल्म मेकर हैं केपी कुमारन, इनको इस बार सम्मानित किया गया केरला के हाईएस्ट फिल्म अवार्ड के रिलेटेड से, जो है जेसी डेनियल अवार्ड। अब पेपर में क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि जेसी डेनियल अवार्ड जो है ये किस कैटेगरी में मिलता है या किसको मिलता है, या क्या वो फिल्म आ, किस फील्ड में मिलता है, फिल्म में मिलता है, लिटरेचर में मिलता है, सोशल वर्क में मिलता है, तो ये क्वेश्चन भी बन सकते हैं। तो जेसी डेनियल अवार्ड जो है ये फिल्म कैटेगरी में मिलता है, इस बार मिला किसको है? मलयालम फिल्म मेकर हैं केपी कुमारन जी, इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी इंडिया की पहली स्टेट बनी है जिसने कनेक्ट करा है ऑल रजिस्टर्ड कमर्शियल व्हीकल्स को equipped with vehicle location tracking device with emergency response support system. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा ये क्वेश्चन भी। किसके द्वारा किया गया है? हिमाचल प्रदेश के द्वारा। हिमाचल प्रदेश ने जितने भी इनके व्हीकल्स हैं उन सबको रजिस्टर कर दिया है, कमर्शियल व्हीकल्स को खासतौर पर अगर हम बात करें वी एल टी डी के साथ। अब वी एल टी डी की फुल फॉर्म भी याद रखना क्या है, व्हीकल लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस, और किसके साथ किया है, ई आर एस एस यानी कि इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम के साथ, ताकि अगर कोई फंस जाता है, मान लो लैंडस्लाइड होती है, कुछ होता है, तो यहाँ पे जो है ऐप के तहत आप इन्फॉर्म कर सकते हैं आसानी से। आपके पास जो है इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम के तहत एक टीम आपके आपकी मदद कर देगी। टोटल कितने व्हीकल्स थे? दस हजार के करीब करीब व्हीकल्स थे जिनको रजिस्टर करना था और इन्होंने कर दिया है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पिछले साल के इंडेक्स में आप लोग बेशक भूल सकते हैं, अब आपको नया याद रखना है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स की अगर हम बात करें तो ये रिलीज किसके द्वारा किया गया है? तो ये तो आपको पता ही है, हेनले है तो हेनले एंड पार्टनर्स ने किया है। किसका रैंक पहले पे है? जापान का रैंक जो है वो पहले पे है इस बार भी, और पहले भी जापान ही चल रहा था। यानी कि इसमें होता क्या है कि आपका पासपोर्ट कितना स्ट्रांग है। अब इसके मैं इसका क्या मतलब हो कि आप लोग कितनी कंट्रीज में विजिट कर सकते हैं बिना वीजा के, ठीक है। क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा अगर हमें इंडिया से यूएसए जाना है या कनाडा जाना है या कहीं भी जाना है, हम लोगों को वीजा की रिक्वायरमेंट है। लेकिन इसी तरीके से पासपोर्ट इंडेक्स में किसका पासपोर्ट कितना स्ट्रांग है कि यानी कि वहां के लोगों को वीजा लेने की जरूरत नहीं है, वो अपने मर्जी से जब भी चाहे वहां पे विजिट कर सकते हैं। जैसे हम लोग इंडिया में कहीं पे भी ट्रैवल करना चाहते हैं, हम लोग बिना वीजा के जा सकते हैं। वैसे ही कंट्री वाइज यहाँ पे देखा जाता है कि किसका पासपोर्ट कितना स्ट्रांग है। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स की बात की जाए तो जापानीज पासपोर्ट सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है। ये कितनी कंट्रीज में जा सकते हैं? तो ये जा सकते हैं 193 कंट्रीज में, यानी कि अप्रोक्सीमेट हर एक जगह पे ये जा सकते हैं। सेकंड प्लेस पे कौन सा है? सेकंड प्लेस पे रहा है सिंगापुर, यानी कि सिंगापुर में आप 192 कंट्रीज में जा सकते हैं। और अगर हम बात करें इंडिया की कि इंडिया का रैंक क्या रहा है, तो इंडिया का रैंक रहा है यहाँ पे एटी सेवेंथ, ठीक है, एटी सेवेंथ रहा है। हम कितनी कंट्रीज में जा सकते हैं? हम 60 कंट्रीज में जा सकते हैं बिना वीजा के, तो ये याद रखिएगा। और सेकंड पोजीशन पे अगर बात करूं, सिंगापुर के साथ साथ साउथ कोरिया भी सेम ही है रैंकिंग में, तो ये याद रखिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की अगर हम बात करें, अभी हाल ही में कौन सी इंश्योरेंस कंपनी है जिन्होंने डीबीएस बैंक के साथ, यहाँ पे डीबीएस बैंक इंडिया, ठीक है, इनके साथ अभी हाल ही में एक पार्टनर करा है ताकि ये अपने इंश्योरेंस प्रोडक्ट देंगे। अब जो भी कभी इंश्योरेंस कंपनी किसी बैंक के साथ अगर टाई अप करती है तो उस टर्म को क्या कहते हैं, उस टर्म को हम कहते हैं बैंक अश्योरेंस। ठीक है, ये जो किया गया है किसके साथ किया गया है, किसने किया गया है, तो यहाँ पे बजाज अलायंस लाइफ ने यहाँ पे किया है। किसके साथ? डीबीएस के साथ। डीबीएस के साथ क्यों किया है, इंपॉर्टेंट क्यों? क्योंकि डीबीएस को भी हाल ही में अवार्ड भी मिला, मैंने आपको बताया। तो डीबीएस बैंक इंडिया जो इनकी ब्रांचेज हैं उनको के साथ इन्होंने यहाँ पे किया है। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में किसने जीता है men single title at Petronas Malaysia Open 2022, अब B W F World Tour Super 750 badminton tournament by defending Kento Momota. अब देखो केंटो मोमाटा पे क्वेश्चन बनते हैं, बने भी हैं इनफैक्ट पेपर में कि कहाँ से बिलोंग करते हैं, जापान से करते हैं, किस स्पोर्ट से खेलते हैं, बैडमिंटन खेलते हैं, लेकिन जीता किसने है ये अवार्ड, इसको इस बार इसको जीता किसने है? तो इस बार जो ये टूर्नामेंट हुई है पेरोडुआ मलेशिया मास्टर्स को, इसको जीता किसके द्वारा गया है? तो यहाँ पे जो विनर थे इस बार इसके हैं मेन टाइटल के जो इस बार विनर थे वो थे हमारे आ, मलेशिया, सॉरी एक सेकेंड रुकिएगा, यहाँ पर थोड़ी सी गलती हुई है। इसको इस बार जीता गया था चीको वाडोयो के द्वारा। ठीक है, तो इसको नोट कर लीजिएगा। इन्होंने जीता है और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये बिलोंग करते हैं बेसिकली इंडोनेशिया से। ऑप्शंस में नहीं है, मैं यहाँ पे ऐड करवा दूंगा। आ, इसके अलावा अगर हम बात करें वुमेन की, तो वीमेन में किसने जीता था? सी योंग ने इसको जीता था। ठीक है, सी योंग कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो ये साउथ कोरिया से हैं। पेपर में आपको ये पूछा जा सकता है कि ये कहाँ से बिलोंग करते हैं और किसने यहाँ पे जीता है, तो ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं। एन सी योंग इनका पूरा नाम है, साउथ कोरिया से बिलोंग करते हैं और चीको वाडियो ने जीता है यहाँ पे, चीको औरा डिवाई वाडियो। ठीक है, ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये करते हैं इंडोनेशिया से। ऑप्शंस मैं ठीक करके कर दूंगा, ये थोड़ी सी एरर ज़्यादा हो रहे हैं तो इसमें हम बात कर लेंगे। नेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग। The director of the Institute of Life Sciences Bhubaneswar doctor Ajay Kumar Paridia, ये रिसेंटली इनका निधन हो चुका है। इनको भी पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। इनको किस डेट पे पद्मश्री से सम्मानित किया गया था तो आपको बता दूं, ये क्वेश्चन आपको यही पूछा जाएगा कि ये किस फील्ड से रिलेटेड है। डॉक्टर अजय कुमार सरादिया जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है, तो याद रखिए डायरेक्टर थे लाइफ साइंसेस के, इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफ साइंसेस के, तो इनका निधन हुआ है अभी हाल ही में, 58 ईयर्स के ये थे। एग्जाम में ये चीज़ें बन सकती हैं। अब ये चीज़ें आपको वैसे बहुत कम पूछी जाती हैं कि किस साल में पद्मश्री मिला था, किस साल में पद्मश्री या पद्म विभूषण मिला था, तो इसको आप लोग बस इसी तरीके से याद रखिएगा कि ये किस फील्ड से रिलेटेड थे? ठीक है, यही क्वेश्चन बनेगा। खामखा में आप लोग इसको नोट करेंगे, अपनी दिमाग में स्पेस बनाएंगे, तो हमें लिमिटेड चीज़ें ही करनी है जो पेपर में पूछी जा सकती हैं। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, जो हमारी पीडीएफ में आप लोगों को दूंगा उसमें सही आंसर लिख दूंगा, आप उसको मत सोचिएगा। Name the author of the book beyond the mystery veil. ये अभी हाँ मिस्ट्री वाइल, ये अभी हाल ही में बुक जो है, जितने भी टेम्पल टेल्स हैं उत्तराखंड की, यानी कि कौन सा टेम्पल कैसे आया, जैसे हम लोगों ने देखा अयोध्या के बारे में आपको पूरी कहानी पता चलती है कि कैसे सब चीज़ें हुई, वनवास हुआ सब, वैसे ही जितने भी उत्तराखंड के टेम्पल्स हैं उनके ऊपर एक बुक लिखी गई है जिसको भी हाल ही में रिलीज किया गया है पुष्कर सिंह धमी के द्वारा, जो सीएम है उत्तराखंड के। अब क्वेश्चन यहाँ पे क्या बनता है, क्वेश्चन ये बनता है कि ऑथर कौन थे इसके। बुक को रिलीज तो सीएम ने किया था उत्तराखंड के, लेकिन इसके ऑथर कौन थे, तो इसके ऑथर थे आराधना जोहरी जी। नेक्स्ट पे आते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी स्टेट है जिसने अपॉइंट किया है डेलोइट इंडिया को to consult to suggest plans to make the state USD one trillion economy. अब देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दो तरीके से। पहला किसने किया है, उत्तर प्रदेश ने। उत्तर प्रदेश हमारे इंडिया की सबसे ज्यादा पॉपुलेशन वाली स्टेट है और उत्तर प्रदेश एक बहुत बड़ा रोल प्ले करेगी जो हमारा टारगेट है फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी का, उसके लिए। क्योंकि ऐसा नहीं है कि हम लोग छोटी-छोटी चीज़ों को हम सीधा इंडिया को डायरेक्ट लेके जाएं। इंडिया कब जाएगा, जब हर एक स्टेट जाएगी। तो इसी तरीके से अपने उत्तर प्रदेश ने टारगेट क्या रखा है, वन ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने का, जिसके लिए पार्टनर किसको किया गया है, डेलोइट इंडिया को। ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अब यहाँ पे इस चीज़ को याद रखना, अब ये यहाँ पे पूरा कंसल्ट करेंगे कि खर्चा कहाँ पे करना है, किस तरीके से अपनी इन्वेस्टमेंट करनी है, इनकम कैसे जनरेट करनी है, जो ये सब चीज़ों में अब ये हेल्प करेंगे किसकी, उत्तर प्रदेश की। तो ये चीज़ें आप लोग याद रखिएगा। तो ये थे हमारे आज के important current affairs. I hope आपको सब लेक्चर्स ये समझ आया होगा। जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी मैंने ज़्यादा एक्स्ट्रा हाईलाइट कर दी हैं। और जो होमवर्क है, देखते हैं कितने बच्चे ऐसे हैं जो बिना हेल्प के वो लिखेंगे। और अगर आप लोगों को इन सब का पीडीएफ और ये सब चाहिए तो आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। TRIPLE S आपको गूगल प्ले स्टोर पर भी आप लोगों को मिल जाएगी। आप लोग यहाँ से यहाँ पे अगर चाहें तो आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे, फिर वो बॉर्डर बटालियन का हो या फिर एसआई Finance का हो, अगर हम बात करें stock assistant, veterinary pharmacy, J and K के जितने भी एग्जाम्स हैं उनके आपको हर एक के कंप्लीट कोर्सेज यहाँ पे मिल जाएंगे। और अगर आप जम्मू से हैं तो आप लोग यहाँ पे विजिट कर सकते हैं, नंबर पे आप लोग व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको कोई भी क्वेरी होगी तो। चलो bye, take care, all the best, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत, have a nice day, see you soon, bye bye, take care.